आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार देश में छट पर्व की हुई शुरुआद डिप्टी सीम बिज़स पाटक ने तैयारियों का लिया जैजा लगिंपूर खीरी पहुंचे डिप्टी सीम केशा पसाद मौर्या डिप्टी सीम ने स्युप विशाल जनसभा को किया सम्भोदित लगणों में मुख स्वास्टी किसा अर्थकारी ने स्वास्त केंद्रों का किया निक्ष्ण शाजापूर में वैस्ट मास्ट मेलन के आज़्यकों ने की प्रेस वारता देवरिया में पुलिस को मिली है बड़ी सवलता तीन आरोपियों को पुलिस ने किया गिरफता नश्वर आप देख रहे हैं उत्तर पदेश समाचार मैं हूँ मनीश बजोरिया शुरुआत करते हैं उत्तर पदेश की खबरों से देश भर में छट पर्फ की शुरुआत हो चुकी है राज़दानी लखनों में लक्षमर मेला मैदान में सबसे बड़ा जमावडा लगाया आपको पता दें कि तैयारियों का जाज़ा लेने के लिए डिप्टी सीम बिज़स पाटर पहुचे जहां गोमती नदी की पूजा सब लोगों ने मिर्जूल करके लखनों की घाटों की पूरी सफाई किये है गोमती तट पर जो गंड़िएती उसको हटाया है और जो मेंटिनेंस करना था जो सुडियां कहीं कहीं तूटी थी उनको मेंटेन किया है इसके साथ सीथा जो इसका मैदान था पहले कच्चा होता कि इसमें इंटर लाकिंग लगाकर को सब्सक्राइब किया गया है यह मैं दावे के साथ कहता हूं कि ऐसा विश्थित कारिकम कहीं नहीं देश में हो पाएगा और मुनाथ जी ने चालिस वर्शों से लगातार इतने भव्विता के साथ इस कारिकम का आयोजन किया है और जिल पूरी तरहें से पूर्ण हो चुकी है सुच्छता के लेकर के और मेंटेनेंस को लेकर के और स्वच्छ निर्मल जल्धारा यह लगातार चालीस वर्शों से कारिकम भुत्वी समाज करा रहा है लखनो जिला परसासन ने विकास प्रादिकरन ने इसके साथ डियाराफ एंड देश पाठक जिनका साफ तौर पे कहना है कि हर एक विवस्थाओं को पूरा कर लिया गया है साथी साथ प्रदेश देंगू की मार्ज हिल्ला उसको लेकर यहां स्वास तीम को भी लगाए जाएगा कैमरमन नीवत के साथ विभांसू प्राइम टीवी लखनो चार दिन चलन है वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है पूजा के लिए साथी अगर बात की जाए तो ये तेवहार जहार खंड उत्तरपदेश पूरांचल में खासकर बिहार में खासकर और साथी साथ नैपाल में मनाई जाता है साथी अब धीरे धीरे छट का तेवहार पूरे 200 भर में व हैं सबसे पहले आपका प्राइम टीवी में बहुत-बहुत स्वागत हमीं यह वताएं कि क्या तैयारियां है और क्या क्या विश्थाय की गई है देखा या तैयारी तक लगवा हमने के एक महीना से चलाता और भब्य और दिब्य यह 49 वा कारिकरम हमार है तो बढ़ियां से कैसे मनावल जाई हमने का एक महीना से पूरा हमार भोजपुरी समाज और भोजपुरी समाज पूरे हमार कमेटी पूरे देश में बहुत-बहुर. पहले ये चार आदमी से हम निव रख ले रहनी यहां लख नव में च्छठ पूजा करता भारत के बाहर भाहर भी लग भग सईकडों देशों में जन्वा जन्मा मनाई जा रहा है भवे तरीके से जो यहां के लोग गए हैं, उतर भारत के लोग गए हैं, वहां पर भी धूम मचा हुआ है। जो पहली नहीं कि लोग बाहर के सबी लखनव में आवधी के लोग भी करते हैं और घर्म के लोग भी करते हैं। बहुत से लोग हैं जिनको बच्चा नहीं हो रहा था, उनको बच्चा हुआ, बहुत से लोगों का है, उनकी तमाम समस्यां थी, किसी को इसकीन प्राबलम था, ये सारे चीज़ें जो अनमा लोगों की मनत पूरी होई, आस्था बढ़ता गया और भगवान सुर्य तो अपार उर्जा के सुरोत हैं, हम लोग उसके सक्षाद गवा हैं, इतना दिन, दो-दो दिन खारा नहीं, हम लोग खाते हैं, लेकिन फिर भी उर्जा जो महिलाएं बरत रहती है, 36 गंटे का निर्जल बरत है, भारत में कोई ऐसा त्यवार नहीं है, जिसमें 36 गंटे का निर्जल ब घरों में नहान, ध्वान, जो हमारी चूलहा जो है, जिस चूले पर घर में खाना बनता है, उस चूले पर ये पकवान नहीं बनेगा, जो सुरी भगवान की ठेकवा पकवान बनता है, वो उसके लिए नया मिटी का चूलहा बनाया जाता है, या नया बरतन में ही उसको किया जाएगा उसके बाद जो है आज साम को सारे लोग जो है बैटके साथी के चावल का रस्याओं और गाय का दूद में बना हुआ रस्याओं बनेगा रोटी रस्याओं और लवकी की सब्जी वो भी लोकी गोल वाली लवकी लगता है उसकी जो है सब्जी बनती है घी में बनती ह उसमें किसी में परकार के लेहसुन मिर्चा नहीं पड़ता है वो लोग खा के आज बरत रहेंगे कल छोटी छट है कल खाए ना कल खरना है कल खरना मतलब भोजपुरी सब्द है उपवास तो कल उपवास है और फिर रात में उसमें परसाद गरहन करने के बाद सीधे 31 स्तारिक को जैसे सूर्य उद्यमान होंगे उनको लोग अर्ग देके यह पूजे का समापन होगा महिला एक दूसरे को लंबी सिंदूर लगाती है इसका मतलब है कि अखंट सोभाग्यवती होने का एक दूसरे को बढ़ाई देती हैं सुबकामना देती है को सी कौन लोग रखते हैं लेकि छट पूजा जो होता है यहां से जब घाट पर आएंगे सूर को अर्ग देने के बाद फिर लोग घर जाते हैं और जो मिटी का जो कलस होता है उसमें 6-12-24 की संख्या में दिया बना रहता है उसी में सारे समगरी को रहके उसमें कोसी भरा जाता है गन्ना का जो है उस पर भजन पूजन चलेगा और जैसे सुर्भवान उदय होंगे उनको अर्ग देके पूजा का समापन होगा साथ विभान सूप्राइम टीवी लखनओ , केशव परसाद मौरीया लखेंपूर खीरी पहुंचे जांतिन उम्भर को होने वाले मदान को लेकर आज केशव परसाद मौरइया ने गोला विदान सभा चेत्र के ममरी गां में एक विशाल जंस्भा को समोधित किया. तिन हुमर को होने वाले मद्दान को लेकर भाच्पा प्रतासी अमन गिरी के पक्ष में वोट मांगे. कायकर में जाशक्ति मंतरी सोतंद्रेफ सिंग, रास्टी उपाद्यक्स रेखा वर्मा समेथ कई भाच्पा निता और हजारों की संक्या में कारकरता मौजूर रहे. यहां की जंता सारे भेदों को बूल करके कमल खिलाने का निड़े रे चुगी है और सपा का देशी कोई न उस्तर प्रदेश ने भाविश्थ है न देश में भाविश्थ है न लखिम की दोला भी रामकराश्थ है. इसे सपा को ओड देने का मतलब है ओड को बरबाद करना और कमल को ओड देने का मतलब है कि भोला चेथ का स्तरवान दिर भी रिकास करना. लखनों में मुख चिकसा अधकारी ने जनपर्द के कई प्रास्मिंग नागरी स्वास्त केंदरों का निक्शन किया, साथी हेल्प एवं वेलनस सेंटर बिजनावर का निक्शन किया. लिक्शन के दौरान अस्पितालों की साफ सफाई वे उस्ता सुधर्ण करने और शिदियों के उपलब दता, सुर्शित करने के निदेश दिये, आपको बता दे कि लिक्शन के दौरान मुख चिकसा अधकारी के साथ अपर चिकसा अधकारी भी मौजूद रहे. खबर गाजी पूर से जहां छट तोहार पर गंगा नदी किनारे वेदी बनाने गए दो यूगों की नदी में डूबने से मौत हो गई. घाटों पर मौजूद लोगों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों यूगों के शव को बरामत कर पोस्मार्टाम के लिए भेज़ दिया. साथ ही घटना की जनकारी मेतको के परजनों को दे दी गई, जिसके बाद मेतको के घरों में कोराम मजग गया. खबर हर्दोई से जहां शराव वेवपारी से दबंगों ने मारपीट के साथ 65,000 रुपए भी लूट लिए हैं. वेवपारी के पजनों ने बताए कि दबंगों ने उधार शराब ना देने पर इस घटना को अंजाम दिया. सुचना पर पहुंचे पुलिस ने गायल वेपारी को इलाज के लिए जिला स्पताल में भरती कराया है और दबंगों की गिरफतारी के भी सक निदेश जारी किया है. खबर अलीगर से जहां दो पक्षों में धान की खेत में पानी निकासी को लेकर विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर फारिरिंग कर दी. इस जहगले में दोनों पक्षों के कई लोग घायल भी हो गए जिसके सुचना पर पहुंचे पुलिस ने इलाज के लिए जिला स्पताल में भरती कराया. डियस्पी अभे कुमार पांडे ने घटना स्थल का निशन कर उपद्रवियों के खिलाफ कली करवाई के निजदेश जारी किये. अब जोग सब घर पे थे और हमारी गाओं के राजेश पुत्र कुम्रका और सतीश पुत्र सुगर सींग और रोहित पुत्र राजेंदर और तेजबीर पुत्र महानला जेब आए और घर पे चड़े के मारपीट करने लगे और फारेंग करेंगे. अब सकते रावंड फारेंग ही है, हम लोग घर में बंदकर ले और जो के मेरे भांड़ के पतनी के तरह आए लम्यों है अलावी सब्स्क्राइब और निकलते हुए मेरे पापा साथ में आ रहे है लेकिन मेरे पापा मे नि जेट बली उसकारण मेरे पापा की गोली लेगे अर्जया मुझे मारने के लिए। कोई पुराना इन दुष्मनी चलिया रही है? तो पुरानी दुष्मनी चलिए। उजे मतभबा लेक जा रहे ही थी। और वहां से उसमे निकल के आई है, तो उस पल्लास जोनी पुली आई है किसमें मारी हो जटी है? जिब भोली मारिया, बुने कुमरपाल के लड़की राजे से लिए. क्या मामला, कोई रंजे सी या कोई? कोई रंजे सी नगी, जिब पानी के पीछी कर लेने का, जैसे पानी लिका सोय जालंग को हमारे जेटे है रिलिए से. पानी के लिका? खबर साजापूर से जहां खन्नो नदी घाट की साफसोफाई का कार नगर निगम दौरा करवाया जा रहा है, वहीं नगर आयुक्त आश्रतोस कुमार शर्मा ने घाट का उचक निश्ण का सफाई कार का जैजा लिया। पुर्वांचल महासबा अद्द्यक्ष रतीष चंद्र मिश्ण ने कहा कि घाटों पर सेल्फी पॉइंट बनाया गया है और साथ ही बच्चों के मरुणजन के लिए मिक्की माउस की भी तैयारिया की गई है। चार दिन का पर्व होता है आज नहाज खाई से सुरू होगा कल खर्ना होगा खर्ना के बाद से जो साम को प्रती लोग जो है ठीर और चावल गर्ने के रस बना करके खाएंगे इसके बाद से च्छतिस घंटे का निर्जला बरत होता है। लोधिपुर में एक च्छत का एक विशेस घाट विगतवरसा में बनवाया था नगर निकमने और वहां पे सारी बिवस्था हैं जो च्छत परों से समंधित होती हैं वह रही हैं लगाता है दो तीन दिनों से क्लिलिंग कैम्पेंच अभी जो जलस्तर बढ़ा था तो उस घ अधिए जो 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 घृट है और उसके दूलाई का कारे हुआ है और जो पानी में गहराई में लोग न जाए उसके लिए हम लोग स्वरचाद मंग प्रबंद जैसे इसे मेरिकेटिंगों करा रहे हैं साजापूर में वैस मासमेलन के आउजिन की खिरनी बाग में आउजिन ने प्रेसवारता की है आपको बता दें कि अकिल भारती वैस एक्ता परिशत के रास्ती उपाद्यक्ष वेद प्रकाश गुपता ने प्रेसवारता आउजित कर बताए कि तीस अक्टूबर को साजापूर के गांधी भावन में वैस मासमेलन का आउजिन किया जा रहा है जिसमें मुग अत्री के रूप में वित्र मंत्री शेश सुमार खरना सामिल होंगे प्रेसवारता के दुरान प्रदेस उपाद्यक्ष महानगर महिला अद्यक्ष समेट कई लोग मौजूद रहे ये समाज को जागरूपता जागरूप करने के लिए किया जा रहा है और समाज में जो हमारे कुर्टियां है थोड़ा जैसे दहट मांगना उसके लिए लोगों का जाएगा दहट मतलो दहट रहत बिवा करो और जो हमारे समाज में गरीब लोग हैं कमजोड लोग हैं उनकी मदद करके उन्हों उठाने काम करे इस बात का मेन उद्धेश है खबर हर्दोई में कुदवाली शहर थाना छेत के गाउं बदैचा में हुए डवल मडर में पुलिस के हाथ बड़ी कामयाबी लगी है कुदवाली शहर पुलिस ने संसनीकेज घटना का खुलासा करते हुए हत्याकांड को अंजाम देने वाले टीन आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार किये जाने के सुचना प्रस वारता कर जन करी दी प्रथाना कुदवाली शहर में ग्राम भदैचा है उसमें रहने वाले एक बाबुसिंग उनके कुट्र की गुली बार करक्तिया कर दी गी था और साथी साथ उनके परिवार के दो लोग और एक परोष को भाइल कर दिया गया था इस सम्मन में जो खायल पुत्र है उसकी तरह पहरी पर गाउं के ही गुडू सिंग उनके दो पुत्र और एक वरिवारी को नामज़त किया गया था इनकी जो है हर्दोई पुलिस दौरा अपर पुलिस तरह पुलिवी के लिडर्शिप में गठागी थी इनके रेस्ट के लिए जो की गधरात्री में जो इसमें लुक्त जूप्ट पर गिरिप्तार की गई अलीगरों में तेज़ अफ़तार केंटर ने 22 अवार वेक्ट्री को रौंदा है आपको पता दें कि यूवा गंबी रूप से घायल हो गया है जिसके बाद सुचना पर पहुंची पुलिस ने घायल को अस्पिटल में भरती कराया हास्ते की सुचना पाकर पहुंचे ग्राम के हैं वो मेरे चाचा जिया बेल्डिंग का काम है उनका इगलास में और वो घर के लिए जा रहे थे कोई भी सुरच्चा नहीं है ना कोई कुछ है आप लोगों ने क्या मांग की मांचोरा है हमने उनकी मांग की उनका बेटा खड़ा हुआ है उनसे बात कर लीजिए आप द दुफान से घर पर नाने के लिए जा रहे थे तरह को वसे लियो घर आए तो उन पर च्क्रवारिंग में हो गया है यह पलिस अधिक्षक के नितवत में अपराद और अपरादियों के खिलाव सक्क जार chilly कि जा रही है संबन्त में पुलिस और सर्विलास की टीम ने बीदे कुछ दिन पहले हुई महिला की हत्या का खुलासा किया साथी एक संदिट को भी गरफतार किया है पुरीस अधिकारियों ने हत्या में इस्तेम्ल किये गए और करणों को भी बरामत कर लिया है प्रवीन पुर्परदीप बाल निवासी बारून मजार गाना इनायप नगर जनपज रुद्या उद्या प्रव्तार किया गया है तेवरिया में पुलीस ने लूट की घटना का खुलासा किया आपको बता दें कि पुलीस ने तीन आरोपियों को गरफतार कर लिया है घटना सलसे अवैद कार्थूस भी बरामत किया है कुछी नगर में कस्या थाना छेत के जिगना गाउं में समीव धाना की खेती में यूवक अर्द जला शव मिला है वहीं जब कुछ ग्रामी टहलने के लिए निकले तो उन्होंने देखा कि एक अर्द जले शव को जानवर खा रहे थे लोगों ने इसकी सुचना तुर्ण पुलिस को दी सुचना पागर पुलिस घटना इस्थल पर पहुची और जाच में जुट गई जाना कस्यान पर्गत सुचना गाउं में एक व्यक्ति की जो है शो मिला था उसे जलाने का प्रयास दिया गया था और उसकी तहचान अस्ता पित्र हो गई है वो नूर सलाम शिक्वनिया के कस्भा बढ़या च्छापर मेंदे कराने वाला है और प्रकर में परिजन द्वाला जो है नाम दे दुख दो रुटों के वो दुट तहरे दी गही है तरकर में सौक पोस्मार्टम के लिए तिथा इसमें अग्रे तब इनर्वेल डिस्टिक्ट का उजन इस बार हर्दोई के इनर्वेल डिस्टिक्ट कलब द्वाराज जे के पब्लिक स्कूल आवास विकास का लोनी में किया जा रहा है मुग 38 सज्टा लुनानी और सरोष कट्यार इस काईकरम का हिस्सा होंगे इस अफसर पर कलब साक्षक्ता काईकरम योग सिक्षा मैला हेल्प लाइन का उद्गाटन किया गया वह इस काईकरम में पदरस्चनी भी लगाई गई जिसमें कई तरह के पादों की प्रस्तुति दी गई प्राइम टीवी नवशकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार